हेलो दोस्तों, कैसे आप सब? और आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं iQOO 5 की Unboxing. तो इस वीडियो को बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो ये रहा iQOO 5 का बॉक्स। तो जल्दी से इसे ओपन कर देते हैं और देखते हैं बाकी कंटेंट्स। तो पहले हमें मिलेगा हमारा डिवाइस, जिसे हम बाजू में रख देते हैं। बाद में आपको देखने को मिलेंगे कुछ यूज़र गाइड और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा एक USB type C cable और एक 55 वाट का चार्जर। तो इस तरह का कुछ डिज़ाइन आपको देखने को मिल जाता है। पीछे की तरफ ग्लास है और साइड की तरफ आपको एल्यूमिनियम का फ्रेम देखने को मिलता है। तो ये डिवाइस हाथ में तो बहुत ही प्रीमियम लगता है और यहाँ पे आपको मैट फिनिशिंग भी दी गई है। बात की जाए डिस्प्ले की तो यहाँ पे आपको मिलेगा 6.56 इंच का फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन वाला सुपर एमोलेड पैनल जो कि सैमसंग की तरफ से आता है और यहाँ पे आपको 120 हर्ट्ज़ का हाई रिफ्रेश रेट भी देखने को मिल जाता है। उसी के साथ ये एक फ्लैट टाइप का एमोलेड पैनल है, यहाँ पे आपको कर्व डिस्प्ले देखने को नहीं मिलती और यहाँ पे आपको 240 हर्ट्ज़ का टच सैम्पलिंग रेट भी देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे डिस्प्ले और डिज़ाइन के मामले में ये फ़ोन बहुत ही शानदार है। अगर बात करें कैमराज की तो फ्रंट में आपको इस छोटे से पंच होल में 16 मेगापिक्सल की सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाती है। पीछे की कैमरास की बात करें तो यहाँ पे आपको ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जहाँ पे प्राइमरी है 50 मेगापिक्सल का सैमसंग जी एन वन वाला सेंसर। बाद में आपको मिलेगा 13 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस और 13 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर। तो इस तरह का कुछ कैमरा सेटअप आपको देखने को मिल जाता है। तो ये रही कुछ कैमरा सैंपल्स, इससे आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि इसकी लो लाइट और डे लाइट परफॉर्मेंस कैसी है। मेरी बात करी जाए तो मुझे तो लगता है इसकी कैमरा बहुत ही बढ़िया है। यहाँ पे जो 50 मेगापिक्सल का जो सेंसर दिया गया है वो बहुत ही अच्छी तरह से काम कर लेता है और यहाँ पे ये 48 मेगापिक्सल के कैमरा से भी बहुत ही सुपीरियर है। तो यहाँ पे आपको कैमरा में कोई भी कमी देखने को नहीं मिलती, क्योंकि ये सेम कैमरा वीवो के एक्स फिफ्टी प्रो प्लस में भी आपको देखने को मिल जाता है, जो कि बहुत ही एक ज़बरदस्त कैमरा स्मार्टफोन है। तो यहाँ पे आपको कैमरा के लिए कोई भी शिकायत नहीं होगी और one of the best cameras आप इसे कह सकते हैं। अगर कंपेयर करें इसे iQOO 3 के साथ तो आप देख सकते हैं इस तरह का कुछ डिज़ाइन डिफरेंस आपको देखने को मिल जाता है। दोनों में ही पंच होल है बट वो अपोजिट साइड में आपको देखने को मिलता है। कैमरा मॉड्यूल जो है वो iQOO 5 का वो सेम लेयर है वीवो के एक्स फिफ्टी सीरीज़ की तरह। यहाँ पे आपको हेडफोन जैक भी देखने को नहीं मिलता, जो कि आपको iQOO 3 में देखने को मिलता था। जो ये टॉर्नेडो ऑरेंज कलर का जो हमारे पास वेरिएंट है iQOO 3 का वो बहुत ही ज़बरदस्त दिखता है, बट जो यहाँ पे मैट फिनिशिंग दी गई है iQOO 5 में वो भी बहुत ही ज़बरदस्त है। अगर बात की जाए परफॉर्मेंस की तो यहाँ पे आपको मिलेगा स्नैपड्रैगन का 865 वाला processor, L P D D R five RAM और U F S three dot one storage. तो यहाँ पे परफॉर्मेंस में कोई भी कमी नहीं है और यहाँ पे आपको फ्लैगशिप लेवल की परफॉर्मेंस देखने को मिल जाती है। अगर बात की जाए बैटरी और चार्जिंग स्पीड की तो सेम टू सेम यहाँ पे आपको iQOO 3 की तरह ही 55 वाट की फास्ट चार्जिंग देखने को मिल जाती है और उसी के साथ में यहाँ पे आपको 4500 मिली एम्प आवर की बैटरी देखने को मिलती है। तो यहाँ पे बैटरी और चार्जिंग में आपको कोई भी इशू देखने को नहीं मिलेगा। अगर बात करें सॉफ्टवेयर की तो यहाँ पे आपको iQOO UI देखने को मिल जाता है, जो कि फनटच ओ एस 10.5 पे बेस्ड है और यहाँ पे आपको एंड्रॉइड 10 आउट ऑफ बॉक्स देखने को मिलता है। तो अगर बात करें प्राइसिंग की तो स्टार्टिंग प्राइस है वो है 43,000 इंडियन रुपीज़। अगर हम इसे कन्वर्ट किए दें तो आप देख ही सकते हैं यहाँ पे चाइना में लॉन्च हुआ है ये फ़ोन बहुत ही ज़बरदस्त प्राइसिंग पे। यहाँ पे स्पेक्स भी बहुत ही ज़बरदस्त है। अभी के लिए तो इंडिया के लॉन्च कोई भी यहाँ पे क्लेरिफिकेशन नहीं है कि इंडिया में लॉन्च होगा या नहीं, और अगर आएगा भी तो मुझे लगता है कि इसकी प्राइस अराउंड 45,000 के आसपास होगी और इस प्राइस पे भी ये एक किलर डील हो सकती है। तो बस आज की वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलेगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसी ही और एक्सक्लूसिव Unboxing वीडियोज़ आपके लिए लेकर आता रहूँगा।